छात्रों, आप सबको मेरा नमस्कार। मैं रामकृष्ण हूँ। हिंदी पाठशाला में आप सबका स्वागत है। छात्रों, आज हम एक निबंध के बारे में चर्चा करेंगे। निबंध का नाम है भय और इसके रचनाकार है रामचंद्र शुक्ल। हिंदी साहित्य के सर्वश्रेष्ठ निबंधकारों में रामचंद्र शुक्ल का नाम पहले आता है। आप आज उनके द्वारा लिखित एक निबंध भय के बारे में देखेंगे। इसमें मनोविकार के बारे में बताया जाता है। मन में विकार परिवर्तन होता रहता है, मन में कई भावनाएं उठती रहती है, ऐसे जैसे भय, प्रीति, श्रद्धा, करुणा, ये सारे भाव, ये सारी भावनाएं हमारे मन में उठने का क्या कारण है, क्यों ऐसा होता है, इसके पीछे क्या वजह है, आदि बातें यहाँ हमें इस निबंध को पढ़ने के बाद समझ में आ जाती है। भय एक मनोविकार संबंधी निबंध है। मन में यह विकार का मतलब बुरा ही नहीं है, परिवर्तन। हमारे मन में परिवर्तन होता है। कभी हमें भय लगता है तो परिवर्तन हुआ, हाँ हमें भय लग रहा है, अब मुझे खुशी हो रही है, प्यार आ रहा है, तो ये सारे परिवर्तन है। इस विचार प्रधान निबंध में हिंदी के श्रेष्ठ निबंधकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने मनुष्य के इस मनोविकार के अनेक पक्षों पर हमें भय क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण है, किनको ज़्यादा भय लगता है, किनको नहीं लगता, पहले किस प्रकार का भय लगता था, आज किस प्रकार का भय हमें हो रहा है, ये सारी बातें ये सारी बातें यहाँ लेखक चर्चा करते हैं। विचार करते हुए भय की अनुभूति को लोक व्यवहार की दृष्टि से बड़ी सूक्ष्मता से स्पष्ट करते हैं। भय की व्याख्या करते हुए शुक्ल जी ने बताया है कि किसी आती हुई आपदा की भावना, कोई आपदा, कोई कष्ट हमारी तरफ आ रही, इसका मतलब है हम किसी कष्ट का सामना करने जा रहे हैं, ऐसी भावना से ही, या दुख के कारण, दुख के कारण के साक्षात्कार से जो एक प्रकार का आवेगपूर्ण अथवा स्तंभकारक मनोविकार होगा, उसी को भय कहते हैं। हमें लगने लगा कि कुछ अनिष्ट होने वाला है, बुरा होने वाला है, तब हमें दुख होने लगेगा। अभी हुआ नहीं है, होने वाला है। अगर ऐसा लगेगा, कैसे होगा, क्यों होगा, कोई भी मुझे हमें पता नहीं है, लेकिन हमें ऐसा लगेगा कि कुछ बुरा होने वाला है, उसी उससे अगर हम डरेंगे तो वही भय है।
यह मन का एक प्रकार का विकार है। क्रोध और भय दोनों के कारण दुख अथवा संकट है। अगर हमें क्रोध आता है तो उसके पीछे हमें दुख होगा तो उससे क्रोध, अगर हमें कोई दुख पहुंचाएगा तो उस पर हमें क्रोध होता है। भय में भी यही कारण है, हमें दुख होता है या हम संकट में पड़ते हैं, मगर अंतर इतना है कि क्रोध में दुख या संकट निश्चित है, जबकि भय में ऐसा नहीं होता। अगर हमें गुस्सा आ रहा है, कारण है हमें दुख होने वाला है, दुख किससे होगा वो हमें पता रहता है, तब हम उस पर गुस्सा करते हैं, उसी के कारण मुझे दुख हो रहा है, मुझे क्रोध आने का कारण वह व्यक्ति या वस्तु या परिस्थिति है, तो हम उस पर अपना गुस्सा उतारेंगे। लेकिन भय में ऐसा नहीं होता, क्योंकि हमें पता ही नहीं रहता कि किससे हमें भय होगा, भय क्यों हो रहा है, क्यों होगा, या उसके पीछे कोई है या नहीं, वो हमें कुछ भी पता नहीं रहता। संकट निश्चित है, जबकि भय में ऐसा नहीं होता। दुख या हानि की संभावना मात्र से भय जब हमें लगता है आगे हमें दुख होगा, ऐसी कोई गारंटी नहीं है। हम निश्चित रूप से बता सकते हैं कि नहीं बता सकते कि हमें दुख ज़रूर होगा, लेकिन ऐसी आशंका मन में आती है, उससे ही हमें भय होने लगता है। यदि कोई ज्योतिषी, ये उदाहरण के लिए देखिए, यदि कोई ज्योतिषी किसी गंवार से, किसी अनपढ़ से कहे कि कल तुम्हारे हाथ पांव टूट जाएंगे, कल तुम्हारे हाथ और पांव टूट जाएंगे, नहीं तोड़ना नहीं, टूट जाएंगे, तो उसे क्रोध ना आएगा। तब वह किस पर गुस्सा करे, क्योंकि कौन तोड़ने वाला है पता नहीं। वह ज्योतिषी सिर्फ यही बोल रहा है कि टूट जाएंगे, तो उस व्यक्ति को किसी पर गुस्सा क्रोध नहीं आएगा, उसे भय लगेगा, भय होगा। पर उसी से यदि कोई दूसरा आकर कहे, ज्योतिषी ने ऐसा कहा और किसी व्यक्ति ने आकर कहा कि कल अमुक अमुक एक व्यक्ति आकर तुम्हारे हाथ पैर तोड़ देगा, तब उसे डर नहीं लगेगा, भय नहीं होगा, उसे उस व्यक्ति पर गुस्सा आएगा जो इसका पैर या हाथ तोड़ने वाला है। तो तुरंत वह त्योरी बदलकर गुस्से से बोलेगा, कौन है हाथ पैर तोड़ने वाला, मैं भी देख लूंगा। देखिए, अब उसके मन में भय नहीं है, उसमें गुस्सा है या क्रोध है, क्योंकि इसे गुस्सा या गुस्सा क्यों आया? क्योंकि उसे कारण पता चला कि इसी के कारण मुझे कष्ट होने वाला है। भय तब लगता है जब जो भय दुख होने वाला है, किससे होना वाला है उसके बारे में पता नहीं चलता। भय का विषय दो रूप में प्रकट होता है। दो प्रकार से हम भय को देख सकते हैं, असाध्य रूप में और साध्य रूप में। कुछ भय असाध्य है, इसका मतलब है उससे निवार, उसका कोई निवारण ही नहीं है। और कुछ है साध्य, जो भय हमें लगता है उसका निवारण हम कर सकते हैं, परिहार हम कर सकते हैं। असाध्य विषय वह है जिसका किसी प्रयत्न द्वारा निवारण असंभव हो, क्योंकि हम कुछ भी कोशिश करें उससे कोई छुटकारा नहीं होगा, भय तो होगा ही, या असंभव समझा समझ पड़े। साध्य विषय वह है जो प्रयत्न द्वारा दूर किया जा सकता हो। साध्य भय क्या है? अगर हम कोशिश करेंगे तो उस भय से हम हट सकते हैं, इसका मतलब है उस भय का निवारण हम कर सकते हैं, उसे हम साध्य भय कहते हैं। दो मनुष्य, उसके लिए उदाहरण देते हैं। दो मनुष्य एक पहाड़ी नदी के किनारे बैठे बातचीत कर रहे थे। दो व्यक्ति बैठे हैं, पहाड़ी नदी, पहाड़ के पास एक नदी बह रही है, उस नदी के किनारे बैठकर बातचीत हो रही है दोनों के बीच में। इतने में उनको पता नहीं है कि कौन आया है। इतने में शेर की दहाड़ सुनाई पड़ी। शेर दहाड़ने लगता है। यदि वे दोनों उठकर भागने, छिपने या पेड़ पर चढ़ने आदि का प्रयत्न करें तो बच सकते हैं। यदि उनमें धीरज होगा तो उठकर भागने का प्रयत्न करेंगे या कहीं छिपने का प्रयत्न करेंगे या पेड़ पर चढ़कर अपने आप को बचाने का प्रयत्न करेंगे। परिस्थिति व मनुष्य प्रकृति पर ये दोनों प्रकार के भय निर्भर है। अगर वे प्रयत्न करेंगे तो वह साध्य भय है, क्योंकि उस भय से वे बच सकते हैं। अगर वे उस जगह से उठते तक नहीं, डर कर वहीं रह जाएंगे, तो अगर मनुष्य को दुख की अनिवार्यता, अपनी अक्षमता का बोध हो और उसके हाथ पाँव हाथ पांव नहीं हिल सकते, तो उसे असाध्य भय के वर्ग में रख सकते हैं। अगर वे दोनों डर कर वहीं बैठे रहेंगे, डरते हुए उनके हाथ पैर तक नहीं हिलेंगे, तो उसे हम असाध्य भय कहेंगे। शेर आएगा और उन्हें खा जाएगा। वह आएगा या नहीं, यह भी हम नहीं कह सकते, क्योंकि भय में उन्हें कष्ट होगा यह निश्चित नहीं है। दुख के निवारण का साहस व आत्मविश्वास का बोध होकर निवारण निवारण करने का प्रयत्न करता है तो उसे साध्य भय के वर्ग में रख सकते हैं। हमें भय लगा, हमने उसका निवारण ढूंढा तो वह साध्य भय है। हमें भय लगा, हमने उसके बारे में कुछ नहीं सोचा, क्योंकि हमारे मन में भय इतना हुआ कि हम डर के ऐसे ही बैठ गए, तो रोने लगे, तो उसे हम असाध्य भय कह सकते हैं। भय जब कुछ व्यक्तियों के स्वभाव का अंग बन जाता है तब उसे कायरता या भीरुता कहते हैं। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं, वे हर एक बात पर डरते हैं, उन्हें भय लगता है, उनमें धीरज बहुत कम होता है। अगर हर एक बात पर, जैसे हम कहें वो तो सबसे डरता है, उसे वहाँ जाने से डरता है, अंधेरे से डरता है, जानवरों से डरता है, ऐसे अगर किसी व्यक्ति में ऐसे गुण है तो उस व्यक्ति को हम कायर कह सकते हैं। कायरता है या भीरुता है, उसमें वह गुण हो जाता है। उस यह मन पुरुष का दोष समझा जाता है, जबकि स्त्री की शोभा माना जाता है। देखिए, अगर सांप को देखकर या छिपकली को देखकर कोई डरता है पुरुष, तो वह उसकी कायरता है। वही अगर स्त्री डरेगी तो वह उसकी भीरुता है, उसे हम कायर नहीं कहते। स्त्री अगर डरती है तो उसकी शोभा है, तो डरना स्त्री की शोभा है, ऐसा रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। लेकिन आजकल ज़माना बदल गया है, स्त्रियों के निर्भय होने पर आश्चर्य होता है। तब ज़माना ऐसा था, अगर कोई स्त्री निर्भय होकर दूसरों को डराती तो आश्चर्य होता, क्या है, स्त्री है या पुरुष, पुरुष की तरह यह लोगों का सामना कर रही है, सांप को मारने जा रही है, उनको डरा रही है, तो आश्चर्य होता था। पुरुष अगर डरेगा तो वह उसकी कायरता है, अगर स्त्री डरेगी तो हम उसे कायर नहीं कहते, वह उसका लक्षण ही है, ऐसा हम सोचेंगे। भीरुता के अनेक कारण हो सकते हैं। क्यों हम डरते हैं? कष्ट सहने का असामर्थ्य, हम कष्ट नहीं सह पाते। कष्ट निवारण की अक्षमता, जो कष्ट हमें होने वाला है ना, उसके निवारण हम नहीं कर पाते, हम अक्षम, अपने आप को अक्षम समझते हैं, मुझसे इसका निवारण नहीं होगा, मैं शेर से बच के नहीं जा सकता, मुझ में उतनी क्षमता नहीं है, मैं अक्षम हूँ, मैं कमज़ोर हूँ। ऐसा जब लोग सोचने लगते हैं तो उन्हें असाध्य भय होने लगता है। अर्थ हानि का भय भी, अगर कोई व्यापार करना चाहता है, वह डरता है, पैसा लगाने से पहले ही डरने लगता है, तो वह भी भय उसे असाध्य भय हो जाता है, तो वह उस क्षेत्र में आगे नहीं बढ़ सकता। समाज में धर्म भीरुता अच्छी समझी जाती है। समाज में धर्म के नाम पर डरने के लिए कहते हैं, लेकिन लेखक कहते हैं कि हद से ज़्यादा, उसके लिए एक हद होनी चाहिए। अगर वे डरते हैं ज़्यादा धर्म के नाम पर, अगर हम कुछ कोई कहे देखो अगर तुमने पूजा पाठ नहीं किया तो तुम्हें नरक मिलेगा, अगर कोई डरता है वह उस व्यक्ति की कमज़ोरी होता हो जाती है। वह क्योंकि अगर हम धर्म भीरुता अगर हम हद हम हम में हद से ज़्यादा होगी तो वह मनुष्य कमज़ोर हो जाता है, बुज़दिल या कायर कहलाता है। इसलिए ज़्यादा कभी नहीं डरना है। दुख या आपत्ति का पूर्ण निश्चय न रहने पर उसकी संभावना मात्र के अनुमान से जो आवेग शून्य भय होता है उसे आशंका कहते हैं। यहाँ परिस्थिति अलग है। दुख होगा ऐसा निश्चय हमें ही नहीं है। इस रास्ते से जाने से रात के समय सांप आपको काटेगा ऐसा कोई विश्वास नहीं है, ऐसा होगा, कभी-कभी हुआ होगा, लेकिन अब होगा ऐसा हम निश्चित रूप से नहीं कह सकते। सिर्फ संभावना है। सौ में से एक लोगों को ऐसा हुआ होगा, हजारों में किसी एक को ऐसा हुआ होगा। सिर्फ संभावना मात्र के अनुमान से, संभावना का अनुमान लगाते हैं, अगर ऐसा होगा तो, परीक्षा में अगर मैं फेल हो जाऊंगा तो, ऐसी इसी को हम, इसे हम भय नहीं कहते, इसे हम आशंका कहते हैं। कोई परीक्षा लिख के बाहर आता है, परीक्षा केंद्र से बाहर आते ही उसमें या अंदर जाते से पहले भी उसके मन में एक प्रकार का डर रहता है, उसे हम भय नहीं कह सकते, उसे हम आशंका कहते हैं। उसमें वैसी आकुलता नहीं होती। यह आशंका परीक्षा लिखने के बाद उस विद्यार्थी में यह आशंका परीक्षा परिणाम निकलने तक ही तक भी रहती है। उसका संचार कुछ धीमा पर अधिक काल तक रहता है। वह डरता रह, थोड़ी आशंका मन में रहती है, लेकिन वह अपने अपना कामकाज करता ही रहता है। घने जंगल से होकर जाता हुआ यात्री चाहे रात भर रास्ते भर इस आशंका में रहे कि कहीं चीता ना मिल जाए, पर वह बराबर चल सकता है। देखिए, उसके मन में एक आशंका है, एक आदमी रात के समय या जंगल में जंगल में रात के समय जा रहा है या सुबह भी कभी वह जंगल में जा रहा है, अगर उसके मन में यह भावना आए कि अगर चीता आ जाए, चीता आएगा या नहीं उसे भी निश्चित रूप से वह नहीं कह सकता। अगर चीता आ जाए, अगर ऐसा वह सोचता है तो उसके मन में आशंका होती है, भय नहीं होता। अगर भय लगता तो वो आगे ही नहीं बढ़ता था, सिर्फ आशंका होती है, तब वह उसी आशंका में आगे बढ़ता जाता है। यदि उसे असली भय हो गया तो वह या तो लौट आएगा अथवा एक पैर आगे नहीं रखेगा। अगर सच में उसे भय लगा, हाँ ज़रूर चीता आएगा, तो आगे वह नहीं बढ़ पाता, वहीं रुकता है या पीछे दौड़ने लगता है। सभ्य उन्नत समाज में भय अल्प प्रमाण में होता है। जो सभ्य होते हैं ना, नागरिक होते हैं ना, जिनमें भय की मात्रा बहुत कम होती है, वे ज़्यादा डरते नहीं हैं, पढ़े लिखे लोग होते हैं, समझदार लोग होते हैं। अल्प अवधि के लिए ही उनमें भय रहता है और वह भय दूर हो जाता है। मगर असभ्य लोग जो होते हैं ना, जंगल में रहने वाले लोग जो समाज से दूर रहते हैं, ऐसे लोगों में, जंगली जातियों में भय बहुत मात्रा में होती है, बहुत डरते हैं। जंगल के लोग, हमें लगता है कि वे वे हमसे ज़्यादा बलिष्ठ होते हैं, लेकिन हमसे ज़्यादा वे डरते हैं और उनका भय दीर्घ अवधि तक रहता है। इसलिए जंगल में कोई जाए इस नगर से तो वे एक साथ इकट्ठे होकर हम हम पर हमला करने दौड़ते हैं, क्योंकि उन्हें हमसे डर है। अति भय या भय कारक का सम्मान असभ्यता के लक्षण है। आज ही आप अपने आप से प्रश्न कीजिए, अगर आपको अति भय हो रहा है, ज़्यादा डरते हैं किसी भी चीज़ से, या भय कारक कोई भय उत्पन्न कर रहा है, उस व्यक्ति से या वस्तु से या परिस्थिति से आप डर रहे हैं, तो समझिए कि आप में अब भी सभ्यता नहीं आई है, असभ्यता ही है। इसलिए आज ही आप उस असभ्यता से बाहर आइए। शिक्षा का अभाव ही उसके लिए कारण है। इसका मतलब है आप शिक्षित नहीं हैं, आप साक्षर होंगे, आप लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लेकिन शिक्षित, एजुकेटेड आप नहीं हैं, इसलिए आप में वह भय रहता है। इससे दूर रहने के लिए, उससे बाहर आने के लिए आपको शिक्षित होने की ज़रूरत है। जंगली मनुष्यों का संबंध बहुत कम लोगों से होने के कारण भय देने वाले व्यक्ति की पूजा करते हैं। जंगली लोग ज़्यादा लोगों से मिलते जुलते नहीं हैं, इसलिए जो उन्हें भय उत्पन्न करता है उसी की पूजा करते हैं। भय देने वाले व्यक्ति की ही पूजा करने लगते हैं। दूसरी ओर शहर के लोगों का संबंध अनेक लोगों के साथ होने से भय का प्रभाव इतना अधिक तीव्र नहीं होता। इसी लेकिन शहर में रहने वाले लोग हर तरह के लोगों को देखते हैं, हर दिन उनके साथ मिलना जुलना रहता है, इसलिए इतनी आसानी से वे लोगों को देखकर डरते नहीं हैं। लेकिन जंगल के लोग नगर के लोगों को देखकर डरने लगते हैं। लेकिन हमें लोगों से डर नहीं है, क्योंकि हम नागरिक है, नगर में रहते हैं। जंगली लोगों में ऐसा डर रहता है। अज्ञान और अपरिचित के प्रति भयभीत होना, उसमें दुख की संभावना करना प्राणी मात्र का धर्म होता है। अगर आप अज्ञात व्यक्ति से, अज्ञात स्थल से, अपरिचित से डरते हैं तो अब भी आप में प्राणी का ही गुण है। इसका मतलब है आप में नागरिकता का विकास नहीं हुआ है। प्रत्येक प्राणी बाधा और दुख का अंदाज़ा करके ही पैर रखता है। हमें हर एक प्राणी यही सोचता है कि मुझे यहाँ दुख है, या उसके उसी के बारे में सोचकर आगे बढ़ता है। अगर दुख मिलेगा या भय है तो आगे नहीं बढ़ता। उदाहरण के लिए प्रारंभ में बच्चे भी अपरिचित से मिलते डरते हैं। आपने घर में देखा होगा, छोटा बच्चा अगर कोई घर में आए, दरवाजे पर खड़ा है कोई अपरिचित, तो उससे डरकर अंदर चले जाते हैं और कभी-कभी चीखने चिल्लाने लगते हैं, रोने लगते हैं, क्योंकि वे अपरिचित से डरते हैं। अज्ञात विषयों से परिचय होता है, वैसे वैसे उनका भय छूटता जाता है। अगर वही आदमी दूसरे दिन तीसरे दिन भी आने लगता है तो उस बच्चे का डर डर दूर होता है। समस्त मनुष्य जाति की सभ्यता के विकास का यही क्रम बनकर आया। मनुष्य में जो विकास हुआ है ना, सभ्यता संस्कृति का विकास हुआ है ना, यही ये विकास है, उसमें परिवर्तन आया है। पहले मनुष्य ज़्यादा डरता था मनुष्य मनुष्य से, लेकिन अब उतना डर नहीं है। अपने शरीर बल से, हृदय बल से, ज्ञान बल के विकास के द्वारा हम भूत प्रेत और पशुओं के भय से बहुत कुछ छुटकारा पा चुके हैं। अब हम शरीर बल से, अगर कोई बलवान आपके सामने आ जाए तो आप डरते नहीं हैं। हृदय बल से और ज्ञान, आपका हृदय बल, आप हृदय बल के कारण दूसरे को भी जीत सकते हैं और आपके ज्ञान से आप दूसरे को जीत सकते हैं। इसलिए आपको ये भूत प्रेत से आपको डर नहीं लगता, जानवरों से डर नहीं लगता, क्योंकि अब जानवरों को आप पक, पकड़ कर आप रख सकते हैं और उनको नियंत्रित करने का साधन आपके पास, नियंत्रण में रखने का साधन आपके पास है। तो ऐसा बल भूत प्रेत जानवरों का बल अब मनुष्य को नहीं है। सर्कस में मनुष्य जानवरों को खिलाता है, अब मनुष्य के लिए मनुष्य का भय बना हुआ है। देखिए, पहले मनुष्य अपरिचित मनुष्य से ज़्यादा डरता था, लेकिन आजकल परिचित मनुष्य से भी डरने की स्थिति आ गई है। इस भय से छूटने के लक्षण भी नहीं दिखाई देते। आपके दोस्त होते हैं, आपके साथ खाते पीते उठते बैठते हैं, आपके रिश्तेदार आपके साथ रहते हैं, आपके साथ अच्छा व्यवहार रखते हैं, और कभी-कभी आपको पता भी नहीं चलता कि वे ही व्यक्ति, वे ही दोस्त, वे ही रिश्तेदार आपको धोखा दे देते हैं। धोखा देने के बाद ही आपको पता चलता है कि इसने मुझे धोखा दिया। इसलिए आजकल मनुष्य को मनुष्य से ही ज़्यादा डर है। मनुष्य को धोखा मनुष्य से ही हो रहा है। सभ्यता से अंतर सभ्यता से अंतर केवल इतना ही पड़ा है कि दुखदान की विधियां बहुत जटिल हो गई है। अब हमें दुख, अब हम सभ्य हुए हैं, नागरिक हुए हैं, लेकिन दुख कहाँ से आएगा यह पता नहीं चलता। पहले दिखता था अगर शेर आता है तो हाँ शेर हमें खा जाएगा, ऐसा डर लगता। लेकिन आज दुख कैसे आएगा इसका अंदाज़ा भी हम नहीं लगा सकते। दोस्त आपके साथ बातें बात करते करते ही आपको मार सकता है, छुरा भोंक सकता है, है ना। आज इस बात की आशंका तो नहीं रहती कि कोई ज़बरदस्ती आकर हमारे घर, खेत, बाग, बगीचे, पैसे छीन ले। आज कोई आकर हमारे घर को नहीं छीन सकता, हमारे खेत को नहीं छीन सकता या हमारे पैसे नहीं छीन सकता, क्योंकि हम हमें पता चला है कि उसकी रक्षा कैसे करनी है। पर इस बात का डर ज़रूर है कि कोई नकली दस्तावेज़ों, झूठे गवाहों और कानूनी बहसों के बल से हमें इन वस्तुओं से वंचित ना कर दे। जिस घर में हम रह रहे हैं उस घर को कोई व्यक्ति अपने नाम कर सकता है, हमें पता तक नहीं चलता, को क्योंकि वह अदालत में अपने नाम पर वह केस जीत भी सकता है झूठे गवाहों से। सभ्यता, इसलिए ऐसा डर हमें लगने लगा है। यह डर हमें अपरिचित से नहीं, परिचित व्यक्तियों से भी हो रहा है। सभ्यता की वर्तमान स्थिति में एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से वैसा भय तो नहीं रहा है, पर एक जाति को दूसरी जाति से, एक जाति के लोग दूसरी जाति के, इसका मतलब एक वर्ग के लोग दूसरे वर्ग के लोगों से, एक देश के लोग दूसरे देश के लोगों से डरने लगे हैं। जैसे अब यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध हो रहा है ना, स्थायी कारण प्रतिष्ठित हो गए हैं। भारत को पाकिस्तान का कभी हमला करेगा उसका डर है, पाकिस्तान को भारत पर या चीन को भारत पर, भारत को चीन पर, यह संशय होने लगा है कि कोई भी किसी पर कभी भी हमला कर सकता है। सबल और सबल देशों के बीच में भी संघर्ष है, कभी भी शुरू हो सकता है। अमेरिका और रशिया के बीच में, भारत या पाकिस्तान के बीच में, सबल और निर्बल देशों के बीच में भी, जैसे रशिया और यूक्रेन के बीच में हो रहा है ना, आर्थिक शोषण के लिए संघर्ष हो सकता है। प्रत्येक प्राणी को केवल सुख शांति की कामना करते सुखी होने का अधिकार है। प्रत्येक प्राणी को सुख, हर कोई सुख ही चाहता है, इसलिए सुखी रहने का अधिकार सबको है ना, सबको यह अधिकार मिला है। उसी प्रकार उसे समाज और अपने लिए भय से मुक्त होने के लिए शत्रुओं में भय संचार करना भी जरूरी है। अपने आप से मुक्ति, भय से मुक्ति पाने के लिए भय जो हमें लाते हैं ना, या जिनके कारण हमें भय लगता है, ऐसे लोगों से, ऐसी परिस्थितियों से भी हमें मुक्ति की ज़रूरत है। उसके लिए कोशिश करनी ही है। इस दिशा में प्रयत्नशील होना ही धर्म है। अरे मैं तो अच्छा हूँ, मैं क्यों दूसरों के बारे में सोचूं, वे लोग मुझे क्यों परेशान करेंगे, ऐसा नहीं है। अगर आप अच्छे ही होंगे, आप 24 कैरेट गोल्ड ही होंगे, फिर भी आप पर कभी भी इल्ज़ाम आ सकता है, कष्ट आ सकता है। आपको धोखा देने के लिए लोग लाइन में खड़े होंगे। अर्थात किसी को ना डराने से ही काम नहीं चलता। यह भी आवश्यक है कि कोई दूसरा हमें डराने का साहस कभी ना कर, करे। आप अगर चुप रहेंगे तो कोई आपको डराएगा, इसलिए आप में उतना साहस होना चाहिए कि अगर कोई आपको डराने आता है तो उस व्यक्ति को डराने का सामर्थ्य आप में होना चाहिए। मैं एक साधु की तरह रहता हूँ, मैं किसी को कोई कष्ट नहीं पहुँचाऊँगा। अगर ऐसा रहेंगे तो आपकी चैन, आपकी शांति दूर हो जाएगी। आप आराम से नहीं, चैन की नींद नहीं सो सकते। इस प्रकार इस संसार में किसी को ना डराने से ही डरने की संभावना दूर न, दूर नहीं होती। मैंने उसे कोई कष्ट नहीं दिया, मैंने उसे नहीं डराया, वह क्यों मुझे डराएगा, ऐसा हम नहीं कह सकते, क्योंकि ज़माना बहुत बदल गया है, लोगों में बुराइयां ज़्यादा हो गई है। साधु से साधु प्रकृति वाले को क्रूर लोभियों और दुर्जनों से क्लेश पहुंचता है। वह अपने आप को साधु की तरह रखने पर भी बुरे लोगों से उसे कष्ट ज़रूर होता है, क्योंकि साधु कभी किसी की बुराई नहीं करता, फिर भी उससे कष्ट हो जाते। इसे हमने पुराणों में सुना है, साधु संत जब साधु लोग सन्यासी लोग यज्ञ याग करते थे तब राक्षस आकर उन, उन पर हमला करते थे। क्या राक्षसों को इन्होंने कोई कष्ट दिया था, कोई हानि पहुंचाई थी? नहीं। फिर भी कुछ बुरे लोगों की आदत है कि वे भले लोगों को कष्ट दे, उनमें भय उत्पन्न करे, आ, आ, कर, करना ही अपना कर्तव्य समझते हैं। अतः उनके प्रयत्नों को विफल करने के सब भय संचार द्वारा रोकने की आवश्यकता समाज में अनिवार्य है। इसलिए उनके कष्टों को, उनके अगर कोई आपको कष्ट देना चाहता है, आपको डराना चाहता है, आपको डर कर बैठने की ज़रूरत नहीं है। उनको फिर से डराने का या उनको चुप कराने का या उस व्यक्ति या वस्तु को आपके रास्ते से हटाने का साहस आप में होना चाहिए। इस प्रकार लेखक रामचंद्र शुक्ल भय नामक निबंध के द्वारा हमें किससे भय उत्पन्न होता है, भय के कितने प्रकार है और हम भय से छुटकारा कैसे पा सकते हैं।
आदि बातों पर विस्तार से चर्चा की है। सुनने के लिए आप सबको धन्यवाद।